manohar lal khattar, ये नाम आप लोगों ने सुना होगा। अभी वर्तमान में ये Haryana के ChiefMinister हैं, मुख्यमंत्री हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इनके बारे में हम लोग जानेंगे। एक और पिक्चर आप लोग देख लीजिए, ये है कौन है? manohar lal khattar. एक बार Haryana को देख लीजिए आप लोग पहले, उसके बाद हम लोग इनके बारे में बात करते हैं। तो ये आप लोगों को Haryana देखने को मिलेगा, चंडीगढ़ इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें देखने को मिलेंगी। और Haryana का क्षेत्रफल देखें तो 44,212 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका Haryana. और इसकी सीमा की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे इसकी सीमा पंजाब से लगती है, हिमाचल प्रदेश से लगती है। और इसकी सीमा अगर आप लोग देखें तो उत्तर प्रदेश से भी लगती है, दिल्ली से भी लगती है और राजस्थान से लगती है। ये आप लोग याद रखिएगा। मनोहर लाल खट्टर का जन्म 5 मई 1954 को भारत के Haryana राज्य के रोहतक जिले के निदाना गांव में एक खत्री परिवार में हुआ था। कब? 1954 में। उनके पिता का नाम हरवंश लाल खट्टर था और जो एक साधारण किसान परिवार से थे। और उनके माता का नाम शांति देवी एक कुशल गृहिणी थी। उनके परिवार में उनके माता पिता के अलावा उनके भाई जगदीश, गुलशन और चरणजीत सिंह हैं। और आप देखिए उनका परिवार उन परिवारों से एक है जो भारत पाकिस्तान बंटवारे के बाद पाकिस्तान छोड़कर भारत में आकर बस गया था। और उनके पिता की एक दुकान थी जिसे चलाने में वह सहयोग भी किया करते थे। कौन? manohar lal khattar. इन्होंने शादी नहीं की, ये याद रखिएगा आप लोग, अविवाहित हैं। और अक्सर आप लोग देखते हैं कि जो आरएसएस से जुड़ा रहा है वो शादी करता ही नहीं है। साइकिल से कभी सब्जी बेचकर जाते थे स्कूल, तो आप लोग कह सकते हैं कि संघर्ष भरी जिंदगी रही है। खट्टर की जिंदगी में बहुत से संघर्ष रहे हैं। गरीबी से जूझता परिवार खेती से गुजारा करता था। उनके पिता हरवंश लाल सब्जी उगाते थे और जब मनोहर लाल 10वीं में आए तो सुबह उठकर खेत से सब्जी तोड़ने जाते थे। और आप देखेंगे वह सुबह सवेरे साइकिल पर सब्जी लादकर रोहतक मंडी जाते थे, फिर वहां से गांव स्कूल जाते थे। तो आप देखिए यहां से निकले हुए हैं आपके ChiefMinister. इनकी शिक्षा की बात करें तो मनोहर लाल खट्टर एक बहुत ही अच्छे छात्र थे। वह स्कूल में सभी प्रकार की गतिविधियों में आगे रहा करते थे। वह अपने शिक्षा को पूरा करने के करके एक डॉक्टर बनना चाहते थे और अपनी इसी, अपने इसी शौक को पूरा करने के लिए उन्होंने पढ़ाई की और अपने परिवार में 10वीं पास करने वाले वे पहले सदस्य बने। इसके बाद उन्होंने आगे की शिक्षा के लिए पंडित नेकी राम शर्मा गवर्नमेंट कॉलेज रोहतक में एडमिशन लिया। वहां से अपना हाई स्कूल पूरा किया।
और इसके बाद उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय में दाखिला लिया, वहां से अपनी स्नातक की शिक्षा पूरी की और एवं वह अपने कॉलेज के दिनों में दिल्ली के सदर बाजार के पास एक दुकान भी चलाया करते थे। तो ये इनकी शिक्षा हो गई। अगर हम लोग राजनीति की बात करें तो अपने दोस्तों के बीच हेडमास्टर नाम से लोकप्रिय मनोहर लाल खट्टर सबसे पहले 1977 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ते हैं, आरएसएस से जुड़ते हैं। और आरएसएस की बात करें तो हिंदू राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है ये संगठन। इसका हेडक्वार्टर नागपुर में देखने को मिलेगा। 27 सितंबर 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। केशव बलिराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे। बीजेपी का एक तरह से सहयोगी संगठन माना जाता है और वह पिछले 40 वर्षों से संघ और पिछले 20 वर्षों से भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा भी रहे वो। और आप देखिए 2002 में उन्हें जम्मू कश्मीर में चुनाव का जिम्मा दिया गया था और 2004 में उन्हें दिल्ली और राजस्थान सहित 12 राज्यों में चुनाव की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। उसके बाद उन्हें जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश का रीजनल संगठन महामंत्री भी बनाया गया था भाजपा की तरफ से। और भाजपा की बात करें तो आप देखते हैं कि उन्नीस सौ स्थापना हुई थी भारतीय जनता पार्टी की। और आप देखेंगे कि पहले अध्यक्ष कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी इसके पहले अध्यक्ष थे, ये भी याद रखिएगा। संघ में अपनी सेवाएं देने के बाद मनोहर लाल खट्टर उन्नीस सौ चौरानवे में भाजपा में शामिल हुए। 2002 से 2014 तक भाजपा हरियाणा के जनरल सेक्रेटरी रहे हैं और वह भाजपा नेशनल एग्जीक्यूटिव सदस्य कमेटी भी रहे। एक प्रधानमंत्री मोदी के सबसे करीबी लोगों में इनका नाम आता है। उन्होंने सबसे पहले 2004 में पहली बार करनाल विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा और इसमें जीत हासिल की और इस विधानसभा चुनाव में भाजपा को 45 सीटें मिली, जबकि दूसरे नंबर में इनेलो रही, जिसे आप देखिए 19 सीटें मिली। राज्य में पिछले एक दशक से राज कर रही कांग्रेस को 15 सीटों के साथ तीसरे नंबर पर रही थी। और आप लोगों को बता दूं, जो विधानसभा के चुनाव होते हैं, अगर आपको विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे, ठीक है। फिर आप देखेंगे चुनाव में मिली ऐसी भारी जीत के बाद उन्हें 26 अक्टूबर 2014 को हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। फिर आप देखते हैं 2019 के हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी तरलोचन सिंह को हराकर अपनी करनाल सीट को इन्होंने फिर से बरकरार रखा और 27 अक्टूबर 2019 को उन्होंने हरियाणा के 11वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। तो अभी वर्तमान में क्या है, मुख्यमंत्री ही हैं। और आगे का इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके लिए सबसे अच्छी बात रहती है कि आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा, आपके पास स्मार्टफोन है तो सभी के बारे में जानकारी रखा करिएगा, क्या क्या हो रहा है दुनिया में, देश में। नरेंद्र मोदी के रूममेट भी रह चुके हैं खट्टर साहब, रूम पार्टनर कहिए। मनोहर लाल खट्टर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूममेट भी रह चुके हैं। मोदी उस, उस तब हरियाणा बीजेपी के प्रभावी हुआ प्रभारी हुआ करते थे। खट्टर ने आरएसएस प्रचारक के तौर पर मोदी के साथ बहुत काम किया। तब खट्टर मोदी के साथ रूम शेयर करते थे। इस दौरान दोनों एक कमरा में रहते थे और राज्य में संघ और बीजेपी के कार्यक्रमों में जुड़े रहे। पीएम मोदी के साथ साथ दोस्ती और समझदारी का उन्हें फायदा भी मिला। साल 2014 में उन्हें चुनाव लड़ने का मौका भी मिला। और आप लोगों को बता दूं, आरएसएस से प्रधानमंत्री मोदी भी जुड़े रहे हैं, ये भी याद रखिएगा। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं, इन विवादों को देख लीजिए, क्योंकि आप देखते हैं कि आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो आपके चाहने वाले भी होते हैं, ना चाहने भी वाले होते हैं, पसंद करने वाले भी होते हैं, ना पसंद करने वाले भी होते हैं। तो विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात होती है। उन्होंने एक बार गौ मांस के मुद्दे पर टिप्पणी की थी, जिसकी वजह से उनकी काफी आलोचना हुई थी। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने तत्काल रूप से कहा था कि पार्टी के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है और यह उनका व्यक्तिगत विचार है। इसके 24 घंटे के अंदर ही उन्होंने अपना बयान बदला और इसके लिए माफी भी मांगी थी। तो ये विवाद भी जुड़ा रहा है। तो ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में हम लोग एक एक करके जान रहे हैं। आप लोग भी किसी व्यक्ति के बारे में जानने की इच्छा रखते हैं, जानने की दिलचस्पी है, तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, ठीक है।